लाइफ हमेशा बहुत ही अनेक्सपेक्टेट से टन्स लेती है किसी ऐसे टन्स पर कब हमें प्यार हो जाए कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते है इसे एक ब्यूटिफुल सी थीम के साथ आज के हमारी मूवी ते प्रपोजर ये 2009 की एक रोमांटिक होलिवूड मूवी आती है इसकी स्टोरी लाइन को बताना स्पोयलर होगा बट आया शोरियो एक बहुत ही अच्छी मूवी है तो अंदग इस वीडियो को जरू देखेगा अगर आपको एक्सपेशन चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा अब भी नगस्देरी के एक्सपेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में क्यारेक्टर मार्गरेट को देखते हैं जग पूप पुब्लीशिंग कंपनी में एटिटर थी है हमारा सेकर्ड मेंट क्यारेक्टर जिसका नाम है एंड्रू ये उसके लिए असिस्टन था वो आज जरा उटने में लेट हो गया तो जल्दी से रेडियो होकर कॉफी लेकर मार्गरेट के पास बहुत जाता है जाते-जाते उसके हाथ से कॉफी भी नीची किर गई थी मार्गरेट चाहती थी कि एक आर्टिस भूक लिखे पर वो लिखने के लिए रेडि नहीं था तो मार्गरेट खूद उसे कॉल करती है बहुत अचे से बात करकर उसने बुक लिखने के लिए उसे कन्वेंस कर ही दिया था वो अपनी कॉफी पर नोटिस करती है कि एंड्रू का नाम लिखा हुआ है उसने बुझा कि मेरी कॉफी को क्या हुआ एंड्रू ने कहा कि एक नीची गिर गई थी मागरेट ने कहा कि हम दोनों एक ही टाइब की कॉफी पीते है अगर तुम मुझे डर कर सेम टाइब की कॉफी पाई करते हो तो यह बहुत ही पथेटीक है एंड्रू साच्वुष में उससे डरता था इसी वज़े से सेम कॉफी पाई करता था अब इसके बाद दुनों मिलकर एक इंप्लॉई के ऑफिस में जाते है उस आर्टिस को बुक लेने के लिए मनाने का काम उस इंप्लॉई का था पर इक काम मागरेट को करना पड़ा इस वज़े से वह बहुत ज़ादा गुसा थी उसे गन्फरंट करती है और उसे पता जलता है कि उस इंप्लॉई ने ट्राई भी नहीं किया था इस वज़े से उसे फायर कर देती है वो इंप्लॉई बहुत ज़ादा गुसा हो गया और उफिस में सब के सामने उसे बहुत गालिया देता है उसने मार्गरेट से कहा तुम अकेली हो इसी वज़े से अपना फ्रस्टेशन सब लोगों पर उतारती हो इसके बाद मार्गरेट एंडु से गयती है हमें विकेंड पर भी काम करना पड़ेगा उस इंप्लॉई के सारे कॉंट्रक्स हमें देखने पड़ेंगे एंडु के ग्रैंड मा का 19 बटे आने वाला है तो इस वज़े से वो घर पर जाने वाला था पर हम मार्गरेट की वज़े से नहीं जा पाएगा नेकसे में मार्गरेट को उसके बोस उसके पास बुलाते है तो इस वज़े से अब वो तुमें डिपोर्ट कर देने वाला है मार्गरेट को इसे शौक लगता है उसे लगा कि कुछ नगोश्टो कर सकती है पर इसमें वो कुछ भी कर नहीं सकती थी अगर वो इस कंट्री में नहीं रह रही है तो इस ओफिस में भी काम नहीं कर सकती अजानक से जब यह मीटिंग हो रही थी तो एंड्रू से लेने के लिए आया तो मार्गरेट को एक आइडिया आता है कि अगर वो एंड्रू से शादी कर लेगी तो यहां की सिटीजनों बन सकती है उसने अपने बॉस से गा कि मेरे बास आपको देने के लिए एक न्यूज है मैं और एंड्रू हम दोनों शादी कर रहे है इतने दिनों से एक साथ हम काम कर रहे है अने इक्स्पेक्टर मुमेंट पर हम दोनों को प्यार हो गया यह सब सुनना एंड्रू के लिए एक शौक ही था वो अपने बॉस के किलाब जानी सकता तो हाव में हाव मिलाता है बॉस है पूरी मार्गरेट की चाल समझ गया और उसे कहते हैं सिर्फ इन सब चीज़ों को लीगल कर देना ओफिस में जब सब लोगों को अब एंड्रू और मार्गरेट के बारे में पता चला तो एंड्रू के लिए सब को बहुत ही बुरा लगता है योगि मार्गरेट अब उसका जीना बरबाद कर देगी एंड्रू मार्गरेट से बुछता है कि तुम्हें सब कर क्या रही हो मागरेट ने कहा कि अगर तुमने मुझसे शादी नहीं की तो तुम कभी भी व्राइटर बन नहीं पाऊगे एंडू का व्राइटर बनना यही एक सबना था और इसी वज़े से जॉब कर रहा था मागरेट कहती है हम शादी करके जल्दी से डिवास ले लेंगे कोई भी प्रॉलम नहीं होगा इसके बाद यह दोनों इमिग्रेशन के ओफिस में है यह दोनों शादी कर रहे है यह वहाँ के ओफिसर गिल्बर्ट को बता देते है मागरेट ने जिस इंप्लॉई को अभी अभी फायर किया था उसने ओल्डेटी गिल्बर्ट को कॉल कर दिया था गिल्बर्ट को बता था कि मागरेट और एंड्रू यह फेक शादी कर रहे है उन्हें इस बात के लिए कंफरंट करता है तो मागरेट ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम दोनों सिर्फ काम करते थे तो इस वज़े से अनेक्सपेक्टेड मुमेंट पर हमें प्यार हो गया इस बात पर गिल्बर्ट उन पर बिलिव नहीं करता उनसे कहता है वीकेंड खतब होने के बाद हम तुम दोनों का इंटर्वी लेंगे अगर इस इंटर्वी में दोनों का इक दुसरे के बारे में जादा पता नहीं है तो एंटर्व को जेल हो जाएगी और मारेट को फिर से उसकी कंट्री में भेज दिया जाएगा ऑफिसर ने फिर से एंटर्व को एक चार्ज दिया सब कुछ सच कहने के लिए पर एंटर्व कुछ भी पताता नहीं अफिसर ने पुछा कि तुमारे पैरेंट्स को क्या सब कुछ पता है मारेट के पैरेंट्स नहीं थे तो मारेट कहती है एंटर्व के पैरेंट्स को हम इस विकेंड पर बताने वाले है यहाँ से निकलने के बाद Margaret Andrew को appointment वेगिरा इन सब चीजों के instruction दे रही थी पर अब Andrew उसकी कुछ भी बात मानने नहीं वाला उसे यह था मैं मेरी पूरी life तुमारे लिए दाओ पर लगा रहा हूँ तो अब तुम मेरा promotion करोगी अब से मैं तुमारा assistant नहीं हूँ Margaret के पास कोई भी option नहीं था तो Andrew की बात उसे मानने ही पड़ती है अब इस मोके का फायदा उठा कर Andrew Margaret से हैता है तुमने मुझे शादी के लिए properly पूछा नहीं मुझे properly प्रपोस करो और Margaret को यह करना पड़ता है इंटर्विय में जो भी questions वो पूछने वाले थे इस सब Andrew को Margaret के बारे में पता था और Margaret Andrew के बारे में कुछ भी जादा जानती नहीं इस पूरे weekend पर वो Andrew के जानने की कुशिश करेगी Andrew के टाउन पर पहुछने के बाद उसकी mother और grandma ने इनका स्वागत किया उन्हें देखकर बहुत ही खुश थे Margaret की age Andrew से पड़ी है तो इनके लिए जरा surprise था पर फिर भी इस बात को accept कर लेते है Andrew और उसके फादर हमेशा चकरते रहते है तो इस वज़े से उसे लेने के लिए नहीं आये थे Margaret ने पूरे टाउन में नोटिस किया क्यार जगा पर Paxton ने लिखा हुआ था यानि कि हर शौप ये Paxton का था Andrew का पूरा नाम में Andrew Paxton है इसका मतलब है ये पूरा टाउन उसकी फैमिली ओन कर दिया वो इतना ज़दा अमीर है इसके बारे में Margaret को कभी भी पता नहीं था Margaret ने टाउन के एक होटेल में बहुत ज़दा तरती थी तो इस वज़े से जैकेट पहन करी बोट पर वैठी Margaret ने Andrew से पुछा कि तुमने मुझे बताया क्यों नहीं कि तुम इतने ज़दा अमीर हो Andrew ने कहा कि मेरी फैमिली रीच है मैं नहीं हूँ जब एक घरबर पहुचे तो इनके लिएक बड़ी पार्टी रखी गई थी Margaret Andrew के फादर से मिल दिया Margaret जो भी काम करती है इस प्रोफिशन को थोड़ा सा भी रिस्पेक्ट नहीं करते उन्हीं इसके बारे में जादा पता भी नहीं था Andrew का इस तरीके से अपने पैशन को फॉलो करने के लिए खर छोड़ कर जाना उसके फादर को अच्छा नहीं लगता तो इसी वज़े से वो ज़रा बिटर थे फादर ने Andrew से कहा तुम अपने बोस को डेट करे हो इस सिर्फ ऑपरचुनिटी पाने के लिए Andrew कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं एक्चल में उसे प्यार करता हूँ वो अपने फादर से गुसा हो जाता है और सब लोग को बता देता है कि Margaret उसकी फियांसे है इन दोनों के लिए सब लोग बहुत खुशते है Grandma और मदर ने Margaret से पूछा कि Andrew ने तुम्हें प्रपोस कैसे किया था इन दोनों के पास कोई भी स्टोरी नहीं थी तो Andrew कहता है कि Margaret को स्टोरी सुनाना बहुत अच्छा लगता है वही तुम्हें बताएगी कुछ भी वियर सी स्टोरी उन्हें बता देते है सब लोग फिर इन्हें चियर करने लग गया कि एक दूसरे को किस करो यह Margaret और Andrew के लिए जरा वियर था तो Andrew उसके हाथ को किस करता है और बाद में उन्हें फोस करने के बाद रियल किस करना पड़ता है यह फिलिंग इन दोनों के लिए अलग ही थी इसके बाद ग्रैंडमा ने Margaret और Andrew को उनका रूम दीखाया वोने एक कंबल देती है और कहती कि इसका नाम Baby Maker है इसे उड़ने के बाद बहुत सारे लोग को बेबीज हुए Andrew डर कर तुरंद इसे फेक देता है एक यह रूम होने की वज़े से Andrew को बेचारे को नीचे सोना पड़ा सुबा होने के बाद Margaret को आर्टिस्स का कॉल आ है उसे लग रहा था कि वो बुग नहीं लिख सकता तो उसे कन्विंस करने के लिए Margaret उसे बात करती है ज़रा रेंज आनी रही थी तो बाहर चली के Andrew के घर पर एक छोड़ा सा डॉग भी था वो भी उसके पीचे-पीचे बाहर आ जाता है डॉग को Eagle से खतरा था Eagle ने डारेक्ली उस डॉग को उठा लिया Margaret अपना फोन Eagle को मार कर डॉग को बचा ले थी है पर बाद में Eagle ने उसका फोन ही ले लिया उस Eagle के पीचे बाग रहे थी ये सब बहुत ही ज़ादा फनी था Grandmore और मदर उसे देखकर बहुत ऐसते है Andrew ने Margaret से बुचा कि तुम वरीड क्यो हो Margaret कहती कि Eagle मेरा फोन ले कर गया Andrew कहता है कि वरी मत करो हम सीटी में जाकर उसे ले कर आएंगे Grandmore और मदर उनने देख रहे थे तो Andrew ने कहा कि मेरे गले लग जाओ उसका फाइदा उठाने लग गया था Margaret कहती है जादा मजे मत लो वरना तुम्हारी नीन में तुम्हें मार डालोंगे इसके बाद Andrew अपने फादर से मिला कल रात फादर ने उसे जो भी कहा था इसके लिए उसे सौरी कहते है इसके बाद हो कहते है मैंने सारा बिजनेस खड़ा किया यह सिर्फ तुम्हारी लेग किया और अब तुम्हें नहीं करना चाते है तो इस वज़े से मुझे ज़रा बुरा लगता है Andrew ने कहा कि मैं मेरा पैशन फालो कर रहा हूँ इसमें उसे कुछ भी गलत नहीं लगता फादर ये बात समझ नहीं पाते तो फिर से इन दोनों में जगड़ा हो गया थोड़ी दर में मदर और ग्रैंड माय मागरेट को सीटी में लेकर आए उसे एक लब में लेकर जाते है जहाँ पर रमोन उनके लिए स्ट्रीप कर रहा था रमोन ने उनका ही इंप्लाई है और उनके घर पर वो एस शेप भी काम करता है ये मागरेट के लिए बहुत ही वियर्ड है ये इस पार्टी में एंड्रो की एक्स गर्फरेंड में उन्हें जाइन कर दिया रमोन मागरेट को स्टेज पर ले जाकर उसके साथ डांस करता है ये उसके लिए बहुत ही वियर्ड था वो फिर इस पार्टी से ज़रा भाहरा जाती है उसके पास एंड्रो के एक्स गर्फरेंड भी आके उसने का कि तुम बहुत ही लखी हो कि एंड्रो तुमारे पास है मागरेट ने पुछा कि तुमारा और एंड्रो का ब्रेक अप क्यो हुआ वो गहती कि हम हैस्कूल में डेट कर रहे थे उसके बाद एंड्रू को लग रहा था कि नुई यॉक में जाकर वो अपना पैशन फॉलो करें वो चाहता था कि मैं भी उसके साथ हूँ पर मैं हमेशा इसी टाउन में रही हूँ इसी वज़े से उनका ब्रेक अब हो गया इस सब लोग जब घर पर वापस आया तो एंड्रू गुस्से में लकडिया तोड रहा था ये बाद उसके मदर ने नोटिस कि और डारिकली फादर के पास आयी वो गय थी कि तुमारी वज़े से एंड्रू अब घर पर नहीं आता अगर ऐसा ही चलता रहा तो हमारे साथ वो कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखेगा और ये वो नहीं चाहती थी मागरेट इनका जगरा सुनकर अपने रूम में चली जाती है वो शावर ले रही थी और बाद में उसने रियलाइस क्या उसके पास टॉवेल नहीं है राग में मागरेट एक गाना गुनगुना रही थी तो एंडरो ने कहा कि मुझे इसके बारे में पता नहीं है मागरेट कहती कि बहुत ही फेमस बैंड है वो एक गाना गुनगुना देती है तो एंडरो कहता है कि मुझे पता था मैं सिर्फ तुमारा गाना सुनना चाता था मागरेट एंडू को जिस तरीके से ट्रीट करती है तो उसे बुरा लगता है उसने कहा कि जब मैं 16 साल की थी तो भी मेरे पैरेंस की डेट हो गई थी तब से हो हमेशा अकेले ही रही है इस वज़े से कभी भी उसकी long term कोई भी relationship रही नहीं एंडू को भी उसके लिए बुरा लगता है सुबा उने पर मदर इनके लिए breakfast लेकर आए तो जल्दी से एंडू मारेट के बेड़ में आ गया मदर की बिज़े बिज़े father भी आए उनसे बुछते हैं कि अगर तुम दोनों शादी करने ही वाले हो तो इसे विकेंड पर कर लो ग्रैंड मा को भी बहुत अच्छा लगेगा पहले तो यह मना कर रहे थे पर बाद में ग्रैंड मा भी आके वो गयती है कि अगर मेरी date होके तो मैं तुम्हारी शादी देख नहीं पाऊंगे इस emotional blackmail की वज़े से दोनों मान जाते हैं सब जाने के बाद बिचारे एंडरो को बहुत ही बुरा लगा वो मागरेट से कहता है कि अगर सब को सच के बारे में पता चला तो बहुत ही बुरा होगा मागरेट कहे थी कैसा कुछ बें नहीं होगा हम थोड़ी दिन में divorce ले लेंगे और बाद में तुम उन्हें बता देना वो एंडरो का सहारा देते हुए उसके पास आ गई थी ये दोनों करीब आने लग गए थे ये बाद मागरेट रियलाइस करकर वहाँ से चली जाती है वो अखिली bicycle ride करने के लिए के वो अपने आप से कह रही थी ज़्यादा emotional मत बनो ये सिर्फ एक business deal है इसके बाद एंडरो और मागरेट शॉपिंग करने के लिए टाउन में आए टाउन में मागरेट अपने email जब चेक कर रही थी तब वो अणरो को उसके ex girlfriend से बात करता देखती है मागरेट ने अणरो से पूछा तुमारे ex से मिलना क्या तुम्हें अच्छा लगा अणरो कहता है कि ठीक ठाक था वो confirm करना जाती थी कि क्या एंडरो अब भी अपने ex को like करता है पर एंडरो अब उसे like नहीं करता था टाउन में ग्रेट मा और मदर इन दोनों से मिल जाते है वो मागरेट को एक shop में लेकर गया ग्रेट मों उसे एक wedding trace देती है कहती है कि मेरी शादी भी इसमें ही हुई थी मैं चाती हूँ कि तुम अपनी शादी में भी यही पहन हो ग्रेट मा ने मागरेट को एक necklace दिया खा कि 150 years से इन necklace हमारी family में है मागरेट है सुनकर ज़रा emotional हो जाती है इतना प्यार कभी भी किसी ने उसे किया नहीं था grandman उसे force किया कहती है तुम इसमें बहुत ही beautiful लग रही हो तुमें लेना ही पड़ेगा इन सब बातों की वज़े से मागरेट disturb होके वो एंडु के साथ boat में चाड़कर जल्दी से आगे चली जाती है उसने एंडु से कहा कि मैं भूल गई थी एक्चुल में family होना क्या होता है मैं जो भी कर रही हूए बहुत ही गलत कर रही हो अगर सब को इसके बारे में पता चलता है तो उनका heartbreak हो जाएगा वो boat बहुत ही fast चला रही थी उनका accident हो सकता था तो एंडु ने boat उससे ले लिए वो जल्दी सी से turn करता है और Margaret पानी में नीचे गिर गई उससे देनना आता नहीं था तो बहुत ज़्यादा डर गई थी पर एंडु ने उसे बचा लिया उसका खैल रखता है ये दोनों जब घर पर आया तो एंडु के फादर के साथ immigration का officer Gilbert भी था Gilbert ने फादर को सब कुछ बात बता दी थी फादर ने Gilbert को पैसे दे दिये थे इस वाज़े तो एंडु से कहता है कि अब भी अगर तुम सब कुछ सच सच बता तो तुम्हें कोई भी jail नहीं होगी एंडु कहता है कि हम सरसुष में एक दुसरे से प्यार करते हैं और वहाँ से वाज़े चला क्या मागरेट ने कहा कि तुम मेरे लिए सब कुछ कर क्यों रहे हो एंडु कहता है कि अगर मेरी जगाव पर तुम होती है तुम भी यही करती है शाम में इनके पास ग्रैंड माई और मागरेट को अपने रूम में लेकर जाती है कहती है कल वेडिंग नाइट है तो आज रात तुम दोनों को एक साथ नहीं सोना है डिरेकली अगली दिन वेडिंग की सारी तयारी हो गई थी है इनकी वेडिंग से रूम में ने स्टार्ट होती है वेडिंग के वक्त मागरेट को बहुत ही पुरा लगता है इस तरीके से उस सब लोग को बेवकुफ नहीं बना सकती है उसने वेडिंग रोक दी और सब लोग को सब कुछ सच सच बता दिया एंड्रू उसके पीछे पीछे रूम में आया उसने एंड्रू के लिए लेग लेटर लिखा था वो गय थी कि तुमने जो बुक लिखे है या एक्चॉल में बहुत ही अमेजिंग है तुम मेरे एक अच्छे असिस्टंट है तो इस वज़े से मैंने तुमारी बुक पपलिश नहीं की थी पर अब मैं जाने से पहले तुमारी बुक पपलिश कर दूँगे तुम बहुत ही अमेजिंग हो और अच्छी लाइफ जीना एंड्रू के पीछे पीचे उसकी एक्स गल्फरेंड भी आई एंड्रू कहता कि मार्गरेट पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो उसने मेरा जीना हराम करकर रखाया एक्स गल्फरेंड को पता था कि एंड्रू मार्गरेट से बहुत ही प्यार करता है दूसे बुछ थी है क्या तुम उसे ऐसे जाने दो कि एंडू फे जल्दी जल्दी निकलने लग गया उसके फादर उसे रोकते हैं और गयते कि तुम कर क्या रहे हो फादर और एंडू में जगडा स्टार्ट हो जाता है तब ग्रैंडमा को हार्ट अटक आने लग गया वो जल उसे हार्ट अटक आया ही नहीं था उसने फिर पाइलेट से कहा कि जल्दी से हमें एरपोर्ट पर लेकर चलो ये सब लोग जब तक एरपोर्ट पर पहुचे तब तक बहुत ही लेट हो चुका था अल्रेड़ी मार्गरेट वहाँ से चली गई थी क्रैंडमा और मदर को बहुत बुरा लगता है फादर ने बुझा कि ये सब हो क्या रहा है मदर कहती कि मागरेट भी एंडरो से प्यार करती है उसे हट नहीं करना चाहती थी तो इसी वज़े से चली गई अब इसके बाद हम फिर से मागरेट को अपने ऑफिस में देखते हैं वो अपना सब सामन लेकर य उनीक था मागरेट कहती कि मुझसे प्यार करना है बहुत ही हार्ड होगा एंडरो कहता है कि रिलेक्शेंशिप हार्ड होती है इसके बाद हम इनकी इमिग्रेशन की इंटरुई देख सकते हैं जो सक्सेस्फुल हुए और इन्होंने शादी कर ली इसी के साथ इस मूवी की स ख्याल रिखिया झाल रिखिया झाल रिखिया